फ्रेंड्स, अगर आप आज की डेट में फ़ोन लेना चाहते हैं तो आप Xiaomi का फ़ोन ले सकते हैं। ये है अभी अपकमिंग फ़ोन है जो कि कुछ दिन बाद लॉन्च होने वाला है। तो इसकी फुल डिटेल हम इस वीडियो में आपको देंगे। इसका पूरा नाम है Xiaomi Redmi Note 13 Pro Max 5G phone, जिसकी प्राइस लगभग बाईस से तेईस हज़ार रुपये होने वाली है। और इसका आप देख सकते हैं ओवरव्यू, इसमें कितना सब कुछ रहने वाला है, क्या-क्या सुविधाएँ आपको मिलेगी इस फ़ोन पे, क्या-क्या फीचर मिलेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ओवरव्यू आप अगर देखना चाहते हैं तो ये फाइव जी फ़ोन होने वाला है और इसका जो चिपसेट है Snapdragon seven gen one chip होने वाला है, जो कि ऑक्टा कोर होने वाला है। और इसका जो अलग-अलग वे इसका वेरिएंट होगा तो उसके लिए बारह जी बी और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज मिलेगा। और जो बैटरी है बावन सौ एम एच का मिलेगा और जो चार्जिंग सपोर्ट करेगा एक सौ बीस एम एच का सपोर्ट करेगा। और जो कैमरा होने वाला है तो इसका कैमरा बहुत ज़्यादा 200 मेगापिक्सल का होने वाला है और फ्रंट कैमरा जो है तो 32 मेगापिक्सल का होने वाला है। और ये फ़ोन जो है मेमोरी कार्ड सपोर्ट नहीं करेगा और जो इसका लेटेस्ट वर्जन काम करेगा एंड्रॉयड 13 पे काम करेगा। तो फ्रेंड चलिए आगे बढ़ते हैं। जो इसके सिमिलर फ़ोन है ये मार्केट में सब उपलब्ध हैं। ये फ़ोन सब आप मार्केट में देख सकते हैं जो पहले से मिल रहे हैं, इसके सिमिलर ये फ़ोन आने वाला है। तो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं। जो इसमें डिस्प्ले होने वाला है उसका फिंगरप्रिंट इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट होने वाला है और जो इसका डिस्प्ले है ओ एल ई डी स्क्रीन होने वाला है। और इसका रिफ्रेश रेट एक सौ चवालीस टच का रिफ्रेश रेट मिलेगा और 360 हर्ट्ज का ये टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। और इसका जो डिस्प्ले है पंच होल डिस्प्ले है। कैमरे की बात करें तो कैमरा इसका ओ I S मिलता है, जो कि बैक कैमरा इसका 200 मेगापिक्सल और 13 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिलेगा, जो कि फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग करेगा और ट्वेंटी फोर एफ पी एस के। और इसका जो फ्रंट का कैमरा है वो बत्तीस मेगापिक्सल का है, जो सैमसंग एच पी थ्री का है। और इसमें जो टेक्निकल बात करना चाहेंगे तो ये Qualcomm Snapdragon seven gen one chipset पे वर्क करेगा।
और इसमें फोर जी फाइव जी की कनेक्टिविटी मिलने वाली है आपको। और इसका ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री है और I R blaster मिलने वाला है और बैटरी जो है बावन सौ एम एच की मिलने वाली है, एक अच्छी बैटरी बैकअप मिलने वाला है। और ये चार्जिंग सपोर्ट 120 वाट का करेगा। और डिटेल से जानने के लिए आगे बढ़ते हैं। इसमें देख सकते हैं आप डुअल सिम मिलेगा जी एस एम जी एस एम का और नैनो चिपसेट होगा। और इसका रिलीज डेट ये जो लॉन्च होने वाला है अट्ठाईस दिसंबर तक लॉन्च होगा। और इसके जो कलर मिलेंगे आपको तो इसको चार पांच कलर में आपको फ़ोन मिलने वाले हैं। और जो इसका डिस्प्ले का बॉडी डिस्प्ले है तो इसका display screen to body ratio eighty nine point seven percent होने वाला है। लगभग नीचे थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगा। रैम इसमें बारह जी बी का मिलेगा और स्टोरेज दो सौ छप्पन जी बी की मिलेगा। Storage U F S three point one type का मिलेगा। इसमें कार्ड स्लॉट नहीं है। इसमें बहुत सारे आपको फाइव जी बैंड मिलने वाले हैं। दस बारह फाइव जी बैंड आपको मिल जाएंगे, जिससे कोई आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। और इसमें फेस अनलॉक और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट जैसे आपको फीचर देखने को मिल जाएंगे। और इसमें जैक देखने को नहीं मिलेगा आपको। आप इसे ब्लूटूथ से अपना जो भी स्पीकर या ब्लूटूथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसमें अगर कैमरे के बारे में आप डिटेल से जानना चाहते हैं तो आपको हम बता देते हैं कि जो इसमें 200 मेगापिक्सल का कैमरा है वो इसका मेन कैमरा होगा, और जो 13 मेगापिक्सल का होगा अल्ट्रा वाइड कैमरा होगा, और 8 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट ऑटो फोकस कैमरा मिलेगा आपको। और इसमें देख सकते हैं इतने सारे कैमरे में आपको फीचर देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप ब्लॉगिंग या यूट्यूब क्रिएटर हैं तो आराम से अपना काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत इससे आने वाले नहीं है। इसमें देख सकते हैं फोर के अगर वीडियो रिकॉर्ड करते हैं ट्वेंटी एफ पी एस पे आप इस वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर आप टेन एटी पी पे वीडियो रिकॉर्ड करना है तो आप thirty F P S full H D video record कर सकते हैं। और जो सामने का कैमरा होगा उससे भी आप फुल एच डी का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और जो इसमें कस्टम you आई है फोर्टीन का है और हैवी चिपसेट का उपयोग किया गया है। इसमें जो आईपी रेटिंग है सिक्सटी एट की आईपी रेटिंग है, इसको आपको धूल या पानी से कोई दिक्कत होने वाली नहीं है।
एफएम रेडियो आपको नहीं मिलेगा। इसमें जो बैटरी यूज की है ली पॉली बैटरी यूज की गई है और जो कि नो रिमूवेबल है। फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए जिससे आने वाली वीडियो मिस।